सवे भवन्तु सुखिनः। बुद्ध जयंती पर विशेष सात। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। एक कथा है कि एक राजा था, उसके दो पुत्र थे। बड़ा वैरागी था। पिता की मृत्यु के बाद उसका राज तिलक किया जाना था, लेकिन उसने छोटे भाई का राजतिलक करवा दिया और स्वयं राज्य का त्याग कर किसी व्यापारी के यहाँ नौकरी करने लगा। व्यापारी को ज्ञात हुआ तो उसने उससे काम लेना बंद कर दिया। उसके माध्यम से उस व्यापारी ने अपना कर मुक्त करवा लिया और उसके कुछ अन्य व्यापारी दोस्तों ने भी अपना कर मुक्त करवा लिया। बड़े भाई की सोई हुई तृष्णा जागने लगी। एक राजा ने उनके राज्य पर हमला कर दिया तो बड़े भाई ने उस राजा को हराकर उसके राज्य पर कब्जा कर लिया और राजा बन गया। उसकी तृष्णा ऐसी भटकी कि उसे धन संपत्ति की भूख सी लग गई। उसने धीरे धीरे सभी राज्यों पर कब्जा कर लिया। इससे भी तृष्णा शांत नहीं हुई तो छोटे भाई के राज्य पर भी आक्रमण कर दिया कि या तो राज्य छोड़ो या युद्ध करो। छोटे भाई ने राज्य बड़े भाई को लौटा दिया। एक दिन एक राहगीर दरबार में आया। उसने राजा को बताया कि एक ऐसा राज्य है जहां सोना, चांदी, हीरे, जवाहरात का अकूत भंडार है और यह बताकर वह वहां से चला गया। राजा धन संपत्ति के प्रति इतना दीवाना था कि वह राज्य का पता पूछना भी भूल गया। राजा ने पता लगाने के लिए चारों दिशाओं में दूत दौड़ाए, लेकिन उस राज्य का पता नहीं चल सका। राजा उसे अपनी हानि समझने लगा और बीमार हो गया। उसकी बीमारी बती ही जा रही थी। एक साधु उसका उपचार करने महल पहुंचा। उसने जानकारी ली कि राजा कब से बीमार है और बीमारी से पूर्व क्या घटना घटी थी। तब उस साधु ने राजा को समझाया कि आपके पास जो है वही बहुत है, अधिक भी हासिल कर लोगे तो वह भी आपके कोई काम नहीं आएगा। पेट भरने के लिए अन्न की आवश्यकता है, धन से पेट नहीं भर सकता है। साधु ने राजा को समझाने के लिए एक कथा सुनाई। एक बार अकाल पड़ने से कहीं पर भी अनाज नहीं मिल पा रहा था। राजा ने प्रजा के लिए चांदी का भंडार खोल दिया, अन्न नहीं मिला। मंत्रियों के लिए सोने का भंडार खोल दिया, अन्न नहीं मिला। परिवारजनों के लिए हीरे जवाहरात के भंडार खोल दिए, लेकिन अन्न नहीं मिला। राजा ने अपनी कब्र तैयार करवाई और उसके पास तख्ती लगवाकर लिखवाया कि इस धन से मैं अन्न हासिल नहीं करवा सका। अन्न के अभाव में सभी धीरे धीरे करके मर गए और अब मैं भी मर रहा हूँ। यह धन मेरे काम नहीं आया। साधु ने कहा कि है राजन, सोने के लिए एक ही बिस्तर काफी है और एक पर ही सोया जा सकता है, चार पर नहीं। राजा के बात समझ में आ गई और उसने राज्य वापस छोटे भाई को लौटा दिया और स्वयं पुनः सच्चा वैरागी बन गया। लगातार आठ।